Hello students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है बच्चो उसमें हम डेस्कस करेंगे वाक्षीट नमबर वन फोर क्लास टेंथ जो ये वाक्षीट है आपके 6 जुलाई 2021 के लिए शेडिूल की गई है और बच्चो आप जो वाक्षीट आपके आरही है वो जनरल बेसिक आपका जो नौलज है उसी को रिक कैपुचलेट करने के लिए वाक्षीट आरही है पर्टिकलर से लेबस स्पेसिफिक वाक्षीट आपकी नहीं है तो आपको basic concept यहाँ पर अपने enrich करने है So let's start Worksheet शूर करने से पहले बेटा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी And bell icon को भी प्रेस कर लू ताकि आप बच्चों को आने वाली हर वीडियो की notification वो समय से मिलती रही So आज की जो worksheet है उसमें क्या दिया गया है भारत का सवीधान उदेशी का दी गई है सभी बच्चों ने अपनी NCRT book में हर एक book में यह जरूर देखी होगी कि इस तरह से उदेशी का जो है आपको दी जाती है ठीक है हमारे जो सवीधान है बच्चों उसका एक तरह से आप कह सकते हो कि निचोड जो है वो उदेशी का है अब देखे हम भारत के लोग ठीक है भारत को यानि इसमें क्या यूसके आगया है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुतव संपन समाजवादी पंथ निरपेक्स लोग तंत्रात्मक गण राज्य थीक है बनाने के लिए और उसके समस्त नागरिकों का सामाजिक आर्थिक राशनेतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरीमा और राष्टर की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए द्रिशंकल्प होकर अपने इस सविधान सभा में आस तारिक 26 नमबर 1949 को यानि 26 नमबर 1949 को हमारा सविधान बनकर तयार हो गया था जिसको लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 से एतद द्वारा इस सविधान को अंगीकरत अधिनियमित और आत्म आत्मर्पित करते हैं तो ये क्या है ये हमारे सविधान की उद्देशिका है उपर भारत के सविधान की उद्देशिका दी गई है इसे आपने अपनी पुष्टक के आरम में भी देखा होगा उद्देशिका को पढ़कर निमलिखित प्रश्नों के उत्तर आपको देने है ठीक है, तो भारत का सवीदान कब बन कर तयार हुआ? हमने अभी पड़ा 26 जनवरी 1949 को भारत का सवीदान बन कर तयार हुआ. नेक्स देखिए, यहीं से लिख लेंगे 26 जनवरी 1949. उपरोक्त उदिशिका में वरनित, भारतिय सवीदान के कुछ मुल्यों की पहचान कर रिक्त स्थान की पूर्ती कीजे. तो यह क्या है? यह स्वतंत्रता है. तो आप इनको जो है complete लिख लेंगे, यह क्या है स्वतंत्रता. दूसरा क्या है? दूसरा है समता, यह समानता लिख सकते हो, समता. तीसरा क्या है? तीसरा है लोक्तंत्रात्मक. तीसरा यह हो जाएगा, लोक्तंत्रात्मक. तीसरा यह हो जाएगा, लोक्तंत्रात्मक. तीसरा यह हो जाएगा, लोक्तंत्रात्मक. तीक है? उसके बाद देख ये लिख सकते हो आप पंथ निर्पिक्स उसके बाद देखिए नेक्स्ट है गण राच्य क्या हो जाएगा गण राच्य ठीके नेक्स्ट है भारतिय सविदायन की उद्देशिता में वर्णित किसी एक मुल्ले के विशे में जानकारी एकत्र करके लिखिए तो कितने सारे मु इर्पिक्स किसे कहते हैं प्रभूतव संपन का क्या मतलब है लोगतना तंतरात्म गणराज्य क्या है स्वतनतरता क्या है समता क्या है किसी भी बंदुता क्या है किसी एक पॉइंट पे आपको अपना यहां पर क्या है अपने विचार जो है वो देने हैं उसके बारे में एक्षिन्स होते हैं चुनाव करवाए जाते हैं तो हमारा देश क्या है वो लोग तंत्रात्म गन्राच है तो बिटा काफी बेसिक इंफोर्मेशन है जो आपको खुद से अपनी कौपी में लिखनी है सो ये थी आपकी आज की SST की वोकशीट I hope students आपको वोकशीट क्लियर है कोई भी डाउट है कमेंट सेक्षन में कमेंट करके पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स पर वाचिंग स्टूडेंट है और दो रे था वीड़न कीजिए वाचे रिंवल्हार फिते हैं क्लिए रिंवल्हार रुटवध है क्लिए ये तो अवर्ष भीड़न के क्लिए है क्लिए भीड़न काुश।